Hello everyone, welcome to Competitive Pathshala. तो क्या हाल है आप सभी के, आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो गाइज़ SSC MTS tier 2 का फाइनली रिज़ल्ट आ चुका है कुछ दिन पहले, और सभी लोग जो हैं वो अब डीवी के बारे में सोच रहे हैं, डीवी कब तक होगा, और कुछ CAST CERTIFICATE को लेकर कुछ इशूज़ आ रही है, कुछ दिक्कतें आ रही हैं, डाउट्स जो हैं वो मैक्सिमम डाउट्स आपके इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे कि जो एनेक्सर है कैसे बनता है। इसके अलावा कुछ लोग नए भी स्टूडेंट हैं जिन्होंने क्वालिफाई किया है, उनके लिए ये सब चीज़ें नहीं हैं। इसके अलावा अगर बात करें तो क्या एनेक्सर लगेगा, सर्टिफिकेट 2 साल पुराना 3 साल पुराना हो तो क्या करें, ये जो सारे डाउट्स हैं आपको इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे। इसके अलावा भी एक आरटीआई रिप्लाई आई है जो मैं आपको दिखाऊंगा, वो भी CAST CERTIFICATE के रिगार्डिंग ही है। वीडियो में अंत तक बने रहें और चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो एसएससी की हर पल की अपडेट के लिए सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि जो भी लेटेस्ट अपडेट हो उसकी नोटिफिकेशन आप बिल्कुल भी मिस ना करें। तो गाइस सबसे पहले मैं आपको आरटीआई दिखा देता हूँ कि क्या आरटीआई है और किस बारे में है, ठीक है। तो हमारा एक व्हाट्सएप पे ग्रुप है हर चीज़ के लिए, एमटीएस के लिए, सीएचएसएल के लिए है, इसके अलावा भी बहुत सारे जो जॉब्स है गवर्नमेंट उसके लिए। तो एमटीएस के ग्रुप में एक स्क्रीनशॉट एक स्टूडेंट है जिन्होंने शेयर किया है, वही आरटीआई रिप्लाई, उन्होंने ही आरटीआई फाइल की थी जिसका रिप्लाई आया वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये है वो आरटीआई की कॉपी, और यहाँ पे देखिए क्वेश्चन जो है वो ये पूछा गया था कि sir I want clarification regarding if EWS certificate is not submitted by a candidate who applied against EWS category in MTS 2019, will that candidate be finally selected under UR category? यानी कि, अ, जो लोग ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से अप्लाई कर दिए हैं लेकिन उनके पास, अ, 2019 एमटीएस का जब अप्लाई कर रहे थे तो उस टाइम नहीं था, बाद में ईडब्ल्यूएस बना है, तो क्या वो, अ, मतलब अप्लीकेबल रहेंगे ईडब्ल्यूएस के लिए या ना कि, अ, जनरल कैटेगरी में वो आ जाएंगे, ठीक है। तो इसका क्लैरिफिकेशन जो है उधर से आरटीआई रिप्लाई में जो डिस्पोज किया गया है वो आया है कि the candidate who submit the EWS certificate as per the proforma given in the notice of the examination and valid on the crucial date, that is closing date of receipt of online application, the same will be treated as clear in EWS category. However, it is advised to go through the notice of examination which is self-explanatory. CPIO has no additional information to furnish or available with him. इसका मतलब ये हुआ कि जो भी आपका सर्टिफिकेट है, पहले ये ईडब्ल्यूएस में ये चीज़ फॉलो नहीं होता था कि आप एप्लीकेशन डेट जो आपका लास्ट है एमटीएस का, उस लास्ट डेट तक आपका जो सर्टिफिकेट है इशू रहना चाहिए उस डेट तक। उसके बाद अगर होता है और वहाँ पे डेट अगर, अ, वो लोग देखते हैं डीवी में, तो वहाँ पे आपको ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में नहीं बल्कि जनरल में काउंट किया जाएगा। ये पहले ईडब्ल्यूएस में नहीं होता था ऐसे, लेकिन इसके, अ, ओबीसी वगैरह में होता था, लेकिन अब इसमें भी जो है ये दे दिया गया है, ठीक है। ये चीज़, अ, जो है आपको जान के रखनी है। और ये ओबीसी एससी एसटी वालों के लिए भी सेम है। मान लीजिए कि अगर आपने अप्लाई किया है, अ, जो आपका CAST CERTIFICATE है उसके लिए। और इशू डेट जो है वो अप्लीकेशन जो अप्लाई करने का लास्ट डेट है एमटीएस का, उसके पहले अगर इशू नहीं हुआ होता, लास्ट डेट तक भी अगर हो जा रहा है तो सही है, लेकिन उसके बाद अगर इशू डेट है उसका तो आपको जनरल कैटेगरी में ही जो है काउंट किया जाएगा। ये चीज़ एक आप लोग ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा ये तो हो गई आरटीआई की बात। इसके अलावा एनेक्सर की बात आ रही है कि एनेक्सर क्या होता है और कैसे ये सब काम वगैरह करना है। कुछ नए स्टूडेंट हैं, पुराने जो होंगे ऑलरेडी डीवी वगैरह में अपीयर होंगे उनको तो पता होगा, लेकिन कुछ नए स्टूडेंट भी हैं तो वो जान लें, हालांकि लोग भूल ही जाते हैं। तो देखिए एनेक्सर जो है वो क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ। एक फॉर्मेट है जो कि डीवी के लिए इंपॉर्टेंट है, वो फॉर्मेट को आपको वेबसाइट से डाउनलोड करना है और वो एनेक्सर है उसको आपको प्रिंट आउट निकाल के उसको फिलअप करना है। इसके अलावा जो भी लोकल अथॉरिटी है, एसडीओ सब डिविजनल ऑफिस है, वहाँ पर आपको जाना है और SSC MTS का आपका एप्लीकेशन फॉर्म है तो उसका आप प्रिंट निकाल लीजिएगा, या फिर इसके अलावा जो आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म अगर आप नहीं मिल पा रहा है या फिर कोई इशू है उसको लेकर, तो जो आपका एडमिट कार्ड है या फिर रिज़ल्ट है उसको लेकर जो है प्रिंट आउट करवा लीजिएगा। और उसके साथ में अगर आप जाइएगा सब डिविजनल ऑफिस तो उसको बोलिएगा कि इस चीज़ के लिए, मतलब ये मैंने एग्ज़ाम दिया है और क्वालिफाई किया है, डीवी वगैरह है, तो वो लोग जो आगे का प्रोसेस है वो क्लियरली बता देंगे कि क्या करना है क्या नहीं करना है, और अप्रूवल वगैरह वो लोग दे देते हैं। और ख़ास करके ये सभी कैटेगरी में लगेगा, एसएससी हो, सॉरी माफ़ कीजिएगा, आपका ओबीसी हो, एससी, एससी हो, एसटी हो, अगर एक साल से ज़्यादा हो गया है आपका सर्टिफिकेट का तो आपको एनेक्सर बनवाना पड़ेगा, ठीक है। तो आप सभी जो सब डिविजनल ऑफिस है, एसडीओ ऑफिस, जो भी आपका लोकल अथॉरिटी है, तो उसके हिसाब से आप जा सकते हैं और जो एनेक्सर का फॉर्मेट है वो डाउनलोड कर लीजिएगा साइट से, और जो मैंने बताया वो सब आपको करना है। आगे का जो भी प्रोसेस होगा वो आपको क्लियरली बता देंगे, उसमें कोई डाउट नहीं है, ठीक है। अभी भी कोई डाउट बचा होगा कि मान लीजिए कुछ भी डाउट हो तो आप जो है कमेंट करके पूछ सकते हैं। और चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एसएससी की हर पल की अपडेट सबसे तेज़ आपको हमारे चैनल Competitive Pathshala पे ही मिलती है, तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले अपडेट के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।